दोस्तों अगर आप झारखंड से आते हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को OBC NCL certificate online करके दिखाने वाला हूँ। OBC means other backward caste और NCL means non creamy layer. एक क्रीमी लेयर होता है और एक नॉन क्रीमी लेयर होता है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैं Caste, Local इनकम सर्टिफिकेट के बारे में बता चुका हूं पहले ही, और आप में से काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स भी आ रहे थे ओबीसी सर्टिफिकेट ऑनलाइन करने के बारे में बताइए। तो आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो स्टेट ओबीसी होगा। आपका स्टेट ओबीसी बनने के बाद ही आप सेंटर के लिए ओबीसी अप्लाई कर सकते हो। और आपको स्टेट ओबीसी के लिए जाति आय निवास यानी कि Caste, Local इनकम सर्टिफिकेट होना जरूरी है। इसके साथ ही कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको देने पड़ते हैं, कितने का लैंड पेपर चाहिए, वो सब कुछ बताऊंगा। और अगर आपको मेरे से Caste, Local इनकम सर्टिफिकेट कोई भी सर्टिफिकेट ऑनलाइन करवाना है तो फिर आप नीचे कमेंट कर सकते हो, फिर मैं आगे के प्रोसेस के बारे में बताऊंगा। सो हे गाइस, मैं हूं कौशिक, आप देख रहे हैं Tecmates, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्टेट ओबीसी बनवाने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको देना पड़ता है, सबसे पहले मैं वो आपको बता देता हूँ। तो स्टेट ओबीसी के लिए आपको सबसे पहला सेक्शन सेवन भरना है, फॉर्म सेवन भरना है, और फॉर्म सेवन तीन चार पेज का है, वो सारी डिटेल्स फिल करनी है जो जो आपको ज़रूरी है। और यहाँ पर आपको इनकम डिटेल्स भी फिल करनी है। आप अगर इनकम टैक्स फाइल करते हैं वो भी आपको डिटेल्स यहाँ पर फिल करना होता है। उसके बाद इसका जो डिक्लेरेशन है फॉर्म एट, ये भी आपको फिल करना है। अगर आप 18 से ऊपर हैं, अगर आपका एज 18 से नीचे है, 18 माइनस है, तो आपको फॉर्म नाइन फिल करना है। इसके अलावा आपका जो लैंड का पेपर है, जो ज़मीन का कागजात है, जो खतियान है या पर्चा है, उसका पेपर, उसका रसीद, इसके अलावा जो कोर्ट से एफिडेविट है, इसका जो फॉर्मेट है वो थोड़ा अलग है नॉर्मल जाति या निवास के कंपेरिजन में। तो ये फॉर्म्स, ये सारे फॉर्म्स आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जाकर डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा अगर तत्काल में देना है तो आपको ये फॉर्म फिल करना होता है। इतने सारे फॉर्म्स के साथ आपको वोटर कार्ड या आधार कार्ड अटैच करना है। आप चाहें तो पैन कार्ड भी दे सकते हो। इसके अलावा इतना ही नहीं, आपका जो Caste, Local और इनकम इससे पहले बनवाए हैं उसे भी अटैच करना पड़ता है। अगर आपके पास Caste, Local या इनकम नहीं है तो फिर आप स्टेट ओबीसी या सेंट्रल ओबीसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। अब आते हैं ऑनलाइन कैसे करना है। उसके लिए आपको सबसे पहले jharsewa के ऑफिशियल साइट पर आ जाना है। अब यहाँ पर अगर आप jharsewa के ऑपरेटर हैं तो वो अपना आईडी से लॉगिन हो सकते हो। अगर आप सीएससी वाले हैं तो वो अपना आईडी से लॉगिन हो सकते हैं। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर सर्विस पर क्लिक करना है। उसके बाद व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको डायरेक्टली ओबीसी लिखकर सर्च करना है। जैसे आप ओबीसी लिखते हैं आपके सामने दो तीन तीन चार तरह के फॉर्म्स आ जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो caste certificate of OBC by SDO and DC. यहाँ पर आपको caste certificate फॉर ओबीसी में क्लिक करना है। स्टेट ओबीसी बनने के बाद ही आप सेंट्रल वाले ओबीसी बनवा सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला जो एप्लीकेशन टाइप, नॉर्मल या तत्काल। अगर आप नॉर्मल में करते हैं तो तीस दिन में, अगर आप तत्काल में करते हो तो दस दिन में आपका एप्लीकेशन प्रोसेस हो जाता है। उसके बाद रीजन देना है कि आप क्यों बनवाना चाहते हैं तत्काल, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट या एडमिशन या कोई दूसरे अदर पर्पज से। तो मैं फिलहाल अभी एजुकेशन पर्पज से बनवाना चाहता हूँ, जिसका मैं ऑनलाइन कर रहा हूँ। उसके बाद नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करना है। उसके बाद नीचे आ जाते हैं रिलेशन डिटेल्स, जहाँ पर आप अपना फादर्स नेम एंटर करना है। उसके बाद नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस फिल करना है, जो आपका स्थायी पता है। पिन कोड एंटर करने के बाद यहाँ पर जैसे कि लोकेशन टाइप, आपका जो लोकेशन है वो किस टाइप का है, रूरल है, नगर पंचायत है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है। अगर आपका नगर पंचायत है तो आपको नगर पंचायत, आपका वार्ड नंबर, अगर रूरल है तो आपका ग्राम पंचायत, आपका जो गांव है वो कहाँ पड़ता है, वो सब कुछ यहाँ पर फिल करना हो। और नीचे जैसे कि देख सकते हैं, ये जो आपने परमानेंट एड्रेस फिल किया है, इस एड्रेस पर ही आपका एप्लीकेशन प्रोसेस किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रेजेंट एड्रेस एंटर करना है। एड्रेस फिल हो जाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। अब यहाँ पर आपको फादर्स डिटेल्स फिल करना है, क्या Caste है, जो आपका Caste होगा वो आपके फादर्स का भी Caste होगा। पैन नंबर अगर है तो दे सकते हो, अगर नहीं है तो कोई मैंडेटरी नहीं है, आप इसे छोड़ सकते हैं। ऑक्यूपेशन में क्या काम करते हैं, एग्रीकल्चर है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, प्राइवेट है, गवर्नमेंट है, बिजनेस करते हैं, जो काम करते हैं वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। उसके बाद अगर आपके फादर्स कोई भी संवैधानिक पद पर हैं या सेंट्रल लेवल में काम करते हैं, स्टेट लेवल में काम करते हैं, पब्लिक सेक्टर में काम करते हैं या कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, अगर काम करते हैं तो यहाँ पर आपको यस करना है, अगर काम नहीं करते हैं तो इन सारी चीज़ों पर नो कर देना है। सैलरी पर्सन है, सैलरी एम्प्लॉय है तो यस करना है, नहीं तो फिर नो करना है। किसी आर्म फोर्स मिलिट्री में काम करते हैं, अगर करते हैं तो यस करना है, नहीं तो नो करना है। अब यहाँ पर आपको प्रोफेशनल इनकम, जो काम करते हैं उससे वो कितना अर्निंग होता है, सालाना कितना कमाते हैं, वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। अब यहाँ पर अगर आपका इनकम बिजनेस से भी आता है तो यहाँ पर एंटर कर सकते हो, रेंट से आता है यहाँ पर दे सकते हैं। अगर किसी भी प्लांटेशन जैसे कि टी, स्पाइस, मैंगो, इन सबसे आता है तो वो यहाँ पर आपको एंटर कर सकते हो। अब यहाँ पर आपको फाइनेंशियल ईयर का डिटेल्स देना है। अगर आप इनकम टैक्स फाइल करते हो, किस साल में आपने कितना इनकम टैक्स फाइल किया, कितना अर्निंग का इनकम टैक्स फाइल किया, वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। अगर नहीं करते हैं तो इन सारी चीजों पर जीरो कर देना है। उसके बाद आते हैं मदर्स डिटेल्स। यहाँ पर जो पहला नाम है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है, डीओबी एंटर कर देना है। मदर्स जो ऑक्यूपेशन है, अगर कोई काम करती है कोई भी सेक्टर में तो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। अगर काम नहीं करती है, हाउसवाइफ है, तो यहाँ पर आपको ऑक्यूपेशन में हाउसवाइफ लिख देना है। उसके बाद अगर आपका मदर्स का, आपकी मम्मी का पैन कार्ड है तो यहाँ पर आप एंटर कर सकते हो। उसके बाद आपके फादर्स की तरह ही अगर आपकी मदर कोई भी पब्लिक सेक्टर में, कोई भी गवर्नमेंट में, कोई भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में या पैरामिलिट्री में कहीं पर भी काम करती है, कोई बैंक में काम करती है तो यस करना है, नहीं तो फिर नो करना है। उसके बाद हाउस वाइफ है, कहीं से कुछ भी इनकम नहीं होता है तो सब में जीरो कर देना है। अगर कुछ काम करती तो यहाँ पर आपको इनकम दिखाना पड़ता है। उसके बाद डिक्लेरेशन आ जाता है, यहाँ पर आपको यस कर देना है, जो कि पहले से बाय डिफॉल्ट किया हुआ रहेगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो ये फॉर्म है वो किस ऑफिस के लिए जाएगा अप्लाई के लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा फिल कर लेना है। ड्राफ्ट करते हैं तो ये सेव रहेगा, सबमिट करते हैं तो फिर आगे प्रोसेस हो जाएगा और आपको प्रीव्यू दिखाएगा। यहाँ पर एक बार आप वेरीफाई कर लें जो आपने फिल किया वो सब कुछ बराबर है या नहीं। अगर कुछ भी करेक्शन करना चाहते हैं तो नीचे एडिट का ऑप्शन है, आप करेक्शन कर सकते हो। अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पर अटैच एनेक्सर पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट सब अपलोड करना है, जो डॉक्यूमेंट आपको मैंने पहले बताया। सबसे पहला proof of citizen of India, जहाँ पर आप अपना पैन कार्ड, बर्थ सर्टिफिकेट या वोटर कार्ड या कोई भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट जो आपके पास है वो अपलोड कर सकते हो। और ध्यान रहे कि आप यहाँ पर जेपीजी, जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो और पाँच एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर प्रूफ ऑफ ऑर्डिनरी रिसाइड्स में आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद प्रूफ ऑफ Caste में आपके पास खतियान है तो यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद आइडेंटिटी प्रूफ में आप यहाँ पर PAN card, Aadhaar card, voter card कोई भी एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद सेल्फ डिक्लेरेशन में जो सेल्फ डिक्लेरेशन इसका फॉर्म होगा उसे अपलोड करना है। उसके बाद इनक्लोजर ऑफ तत्काल में तो जो तत्काल का फॉर्म होगा उसके साथ जो आपने फॉर्म को अटैच किया है और अपलोड कर देना है। उसके बाद प्रूफ ऑफ परमानेंट रेसिडेंस में मैं अदर गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट दे देता हूँ, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट। सारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पर आपको सेव एनेक्सर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एनेक्सर पर क्लिक करते हैं आपके सामने प्रीव्यू ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स जो डॉक्यूमेंट है वो सब कुछ चेक कर लेना है, वेरीफाई कर लेना है। अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं आपके सामने ये जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा और एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप आ जाएगा। अब इसके जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप में जो रेफरेंस नंबर है इससे आप ट्रैक कर सकते हैं कि जो आपने एप्लीकेशन प्रोसेस के लिए अप्लाई किया है वो एप्लीकेशन का जो काम है वो कहाँ तक पहुंचा।
तो इस तरह से आप अपना OBC NCL के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी सीएससी सेंटर या jharsewa के ऑपरेटर के पास अगर भी अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। अगर आपको मेरे से ऑनलाइन करवाना है तो फिर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, नीचे कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैसेज कर सकते हो, एक फॉर्म भी होगा उसे भी आप फिल करके भेज सकते हैं। तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो like, comment, share, subscribe to my channel और इस वीडियो से कोई भी सवाल नीचे कमेंट कर पूछ सकते हो। आज के इतना, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।